स्वागत है आप सभी का। आज हम जानेंगे कि यूपीएससी के प्रिपरेशन करने वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको कौन सी ऐसी पंद्रह एडवाइसेस देना है जो कि यूपीएससी क्रैक करने के लिए उनको मदद करेगा। पहला है अंडरस्टैंड the exam pattern. जो एग्ज़ाम पैटर्न है ना यूपीएससी का, वो बाकी एग्ज़ाम से थोड़ा डिफरेंट होता है, तो इसीलिए उसके exam pattern, syllabus, marking scheme क्या क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट्स मिलते हैं कि नहीं, पॉजिटिव पॉइंट्स मिलते हैं कि नहीं, वो प्रॉपर तरीके से जान ले और एक प्लान बना ले ताकि आप प्रिपरेशन और फोकस एकदम प्रॉपर टॉपिक्स और राइट टॉपिक्स पे कर पाएँ। नंबर दो पे है क्रिएट अ स्टडी प्लान। एक proper well structured study plan बना ले जहाँ पे आपको एंटायर सिलेबस एक सफिशिएंट टाइम में लिखा होगा और ईच सब्जेक्ट ईच टॉपिक, कौन से दिन कौन सा सब्जेक्ट कौन सा टॉपिक पढ़ना है, उसका एक डेडिकेटेड शेड्यूल बना ले जिसको आप हर दिन प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे till your UPSC exam comes. तीन नंबर है रेफर टू ऑथेंटिक सोर्सेज। आपको जो भी बुक रेफ़र किए जा रहे हैं, जो भी एनसीईआरटी बुक्स हैं या कुछ भी, उस पे ही रिलाई करें, उसी को पढ़ें। अदर रिसोर्सेज पे मत जाइए, वरना क्या होगा फिर कंफ्यूजन होगा, किसी और बुक में कुछ और लिखा रहता है और किसी और बुक में कुछ और। तो जो ऑथेंटिक सोर्सेज है जैसे एनसीईआरटी बुक्स और जो कोचिंग जो कि यूपीएससी से एक्चुअली बुक्स रिकमेंड की जाती है, सिर्फ उसी को पढ़ें। नंबर फोर आता है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स पे आपको हमेशा अप टू डेट रहना है, आपको हर चीज़ पता होना चाहिए कि कब कौन सा अफेयर्स चल रहा है। उसके लिए आपको न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, ऑनलाइन पे भी बहुत कुछ मिलता है, उस पर भी आपको पता चल जाता है। और मोस्टली नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ेस पे फोकस करना है आपको। नंबर फाइव है practice previous year papers. Previous years के जो पेपर्स होते हैं उसको प्रैक्टिस करते रहिएगा ताकि आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन पैटर्न क्या है और आपको इस हिसाब से कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी आपको पता चलेगा। और आप अगर सॉल्व करने बैठेंगे और आपसे सॉल्व नहीं होगा तो आपको ये भी पता चलेगा कि आपको इस चैप्टर में ये वीक पॉइंट एरिया है। तो इसीलिए प्रैक्टिस करना प्रीवियस पेपर्स बहुत कंपलसरी होता है। नंबर छः है टेक मॉक टेस्ट। आजकल तो ऑनलाइन पे प्रीलिम्स और मेंस के बहुत सारे मॉक टेस्ट आ गए हैं, तो रेगुलरली आप जितने भी सब्जेक्ट जितने भी चैप्टर्स पढ़ रहे हैं उसके बाद उस चैप्टर्स का मॉक टेस्ट ज़रूर लें ताकि आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पर हैं, कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं और आप इम्प्रूव कर पाएंगे अपने टाइम मैनेजमेंट को भी। नंबर सात है एनालाइज your performance. जब आप मॉक टेस्ट ले रहे हैं उसके बाद आप अपने परफॉर्मेंस को आइडेंटिफाई करें, आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रेंथ वाइज ज़्यादा है, आपका कौन सा सब्जेक्ट वीक वाइज ज़्यादा है, और जो वीक एरियाज़ है उसको इम्प्रूव करें और जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स हो जा रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करें ताकि आप भूल ना जाएँ। अब आता है बारी आठ नंबर जो कि है develop writing skills. For the main exams आप रेगुलर बेसिस पे राइटिंग प्रैक्टिस करिए ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं और ऐसे क्रिस्टल क्लियर हो जाएं कि आपका कोई भी मार्क्स वहाँ पे ना काट पाए। Bullet points, diagram, flow chart से अपने आंसर्स का प्रेजेंटेशन और इफेक्टिव बनाएं।
Number nine, which is actually very important, that is stay healthy. Take care of your physical and mental wellbeing. आप ज़्यादा जितना पढ़ेंगे आपको लग रहा है कि आप यूपीएससी क्रैक कर लेंगे, नहीं, हेल्दी रहना भी एक एग्ज़ाम के पहले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप फोकस्ड रहेंगे। अगर आपका तबीयत ख़राब होगा तो आप फोकस नहीं कर पाएंगे यूपीएससी एग्ज़ाम में और इसके वजह से चीज़ें और ख़राब होंगी। दस नंबर पॉइंट है stay positive and motivated. UPSC का जर्नी बहुत लंबा और चैलेंजिंग होता है, इसीलिए हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, दूसरों के प्रति भी पॉजिटिव रहें और ऐसे सपोर्टिव फ्रेंड्स और फैमिली के साथ रहें ताकि वो आपको अच्छे तरीके से पॉजिटिव वाइब्स दे पाएँ। ग्यारहवां नंबर है ज्वाइन अ कोचिंग इंस्टीट्यूट। ये बहुत ही ऑप्शनल है, कुछ बच्चे कोचिंग में जाके पास करते हैं, क्रैक कर लेते हैं यूपीएससी, कोई बच्चे बिना गए ही पास कर जाते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आपको कोचिंग का गाइडेंस और स्ट्रक्चर्ड प्रिपरेशन लेना है कि नहीं लेना है। बारह नंबर है focus on optional subjects. Optional subjects main में अलोकेट किए जाते हैं, इसीलिए आपके पास सफिशिएंट टाइम रहता है to study and revise it as well. इसीलिए ऑप्शनल सब्जेक्ट्स पे ज़्यादा फोकस करें ताकि आपके मार्क्स उठ जाए। तेरहवां नंबर है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ड्यूरिंग your preparation. आपको ब्रेक्स के साथ साथ पढ़ाई को भी मैनेज करना है, ये नहीं कि ज़्यादा ब्रेक और कम पढ़ाई हो जाए। चौदह नंबर है be consistence. Consistency is a key to success, इसीलिए अपने स्टडी प्लान पर हमेशा स्टिक ऑन करें और हैबिट बनाएं रेगुलर स्टडी का। पंद्रह नंबर है लर्न फ्रॉम फेलियर्स। ऐसा नहीं है कि आप फेल हो गए तो आपका दिल टूट जाए और आप साइड में जाके बैठ जाएं फिर कोशिश ना करें, ऐसा कुछ नहीं है। अपने वीकनेस से हमेशा इम्प्रूव करना चाहिए और अपने मिस्टेक्स पर हमेशा वर्क ऑन करना चाहिए। अब आते हैं हम प्लूटस आईएएस पे। ये नंबर वन कोचिंग है यूपीएससी के लिए। यहाँ पे फैकल्टी मेंबर एक्सपीरियंस्ड है और प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है बच्चों को so that they can crack UPSC exam. अब आते हैं the Hindu zone dot com पे। यहाँ पे मेंटरिंग बहुत अच्छा मिलता है बच्चों को। ये दिल्ली में सेकंड नंबर पे आता है यूपीएससी कोचिंग के लिए। यहाँ पे प्रॉपर कोचिंग, प्रॉपर सपोर्ट मिलता है स्टूडेंट्स को ताकि वो पास कर सके अपनी यूपीएससी एग्जाम्स को। अब आते हैं हम योजना आईएएस पे। ये नंबर तीन पे आता है रैंकिंग में। यहाँ पर भी यूपीएससी की कोचिंग एकदम प्रॉपर की जाती है। किताब और नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं बच्चों को ताकि वो यूपीएससी की प्रिपरेशन और अच्छे से कर सकें। I wish आज जो भी टिप्स दी गई हैं, जो भी एडवाइसेस दी गई हैं, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। Thank you.